हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका IGNOU के एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे री रजिस्ट्रेशन और साथ ही जानेंगे कि री रजिस्ट्रेशन क्या होता है, कौन से स्टूडेंट री रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, अगर आप री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाते हैं तो कैसे आपका छः महीना या फिर एक साल ख़राब हो सकता है, आपका प्रोग्राम लेट हो सकता है। तो यह वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आप IGNOU से पढ़ रहे हैं, IGNOU में आपने एडमिशन लिया है, तो यह वीडियो बिल्कुल आपके लिए है अगर आप री रजिस्ट्रेशन को नहीं जानते हैं। साथ ही बताएंगे कि री रजिस्ट्रेशन जुलाई 2023 के लिए कब से आरंभ होगा, तो वीडियो में बने रहिए। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और साथ में बने बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिएगा ताकि IGNOU से संबंधित जितने भी लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट हों वह आपको वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचता रहे, ताकि आप बिना किसी परेशानी के IGNOU में अपनी पढ़ाई जारी रख सकें। जैसा कि आप सभी को पता है कि IGNOU से डायरेक्ट कोई हेल्प नहीं मिलता है। कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके घर से स्टडी सेंटर या फिर रीजनल सेंटर काफ़ी दूर होता है और उन्हें समय पे सही जानकारी नहीं मिल पाता और वे काफ़ी परेशान हो जाते हैं। वैसे एक परेशानियों का नाम है री रजिस्ट्रेशन। बहुत से स्टूडेंट इसके बारे में नहीं जानते, इसकी वजह से क्या होता है, वे समय पे अपना री रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाते और उनका प्रोग्राम लेट हो जाता है। मान लीजिए उनका प्रोग्राम तीन साल का था तो उन्हें चार चार पाँच पाँच साल लग जाता है कंप्लीट करने में। तो यह महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए है, ध्यान से एक एक जानकारी को सुनिए ताकि आप किसी परेशानी में न फंसे। देखिए, री रजिस्ट्रेशन का सीधा सीधा मतलब होता है एडमिशन। आपने जब IGNOU में एडमिशन लिया होगा फर्स्ट टाइम तो आपने एडमिशन लिया, उसके बाद सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर या फिर सेकेंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर आदि में जाने के लिए आपको री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। जैसे अदर यूनिवर्सिटी में आप देखते होंगे कि आप एग्ज़ाम देते हैं, पास होते हैं तो नेक्स्ट क्लास में आपको एडमिशन दिया जाता है, पर IGNOU में ऐसा अगर फेल होते हैं तो नहीं दिया जाता है। पर IGNOU में ऐसा नहीं है। IGNOU में अगर आप चाहे एग्ज़ाम दिए, पास हुए, फेल हुए या फिर आपने एग्ज़ाम ही नहीं दिया, इससे कोई दिक्कत नहीं है, पर आप नए नेक्स्ट सेमेस्टर में, नेक्स्ट ईयर में, नेक्स्ट क्लास में जाने के लिए आप एलिजिबल होते हैं, अपना एडमिशन यानी कि री रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। यह सुविधा आपको IGNOU में मिलती है। तो जैसे मान लीजिए आपने एडमिशन लिया जुलाई 2022 में, मान लीजिए आपने एडमिशन लिया, तो आपका जो नेक्स्ट रजिस्ट्रेशन होगा नेक्स्ट ईयर के लिए, अगर आपका ईयरली वाइज कोर्स है, प्रोग्राम है, जिनका ईयरली वाइज प्रोग्राम कोर्स है, उन्हें जैसे जुलाई 2022 में उन्होंने एडमिशन लिया है तो वैसे स्टूडेंट जुलाई 2023 में अपना रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। वहीं अगर बात करें सेमेस्टर वालों की, तो जिनका सिक्स मंथ का सेमेस्टर वाइज होता है, वे मान लीजिए जुलाई 2022 में अपना एडमिशन लिए थे, चूँकि उनका सेमेस्टर वाइज कोर्स है तो उन्हें छः महीने बाद ही यानी कि जनवरी 2023 में ही उन्हें अपना रजिस्ट्रेशन करवा लेना चाहिए था। या फिर जिन्होंने जनवरी 2023 में अपना एडमिशन लिया है या फिर री रजिस्ट्रेशन करवाया था, उन्हें जुलाई 2023 में अपना री रजिस्ट्रेशन दोबारा से कराना होगा, जिनका सिक्स मंथ का कोर्स है। और जिनका ईयरली वाइज है, वे मान लीजिए जिनका जनवरी 2023 में एडमिशन हुआ है, वे जनवरी 2024 में अपना री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। तो इन सब बातों का आप ध्यान रखें और बात कर लेते हैं कि आपका री रजिस्ट्रेशन कब से आरंभ होगा। तो देखिए, जुलाई 2000 तेईस के लिए जो री रजिस्ट्रेशन का टाइम आएगा वह आपका मई के सेकेंड वीक में या फिर इसके मई के लास्ट वीक में आपको री रजिस्ट्रेशन अप्लाई करने का आपको नोटिफिकेशन जारी होता है, तब अपना आप री रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी जो लगभग सभी IGNOU में पढ़ने वाले स्टूडेंट को पता होना चाहिए, क्योंकि सिर्फ ये चीज़ पता ना होने से आप IGNOU में अपने प्रोग्राम को, अगर तीन साल का कोर्स है तो चार साल पाँच साल लग सकते हैं आपको कंप्लीट करने में, क्योंकि आप नेक्स्ट ईयर में एडमिशन ही नहीं लेंगे तो नेक्स्ट ईयर के एग्जाम में आप बैठ नहीं पाएंगे। इस तरह आपका कोर्स लेट हो सकता है, इसलिए ये जानकारी आपको अवश्य होनी चाहिए। तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तब तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।